दोस्तो उल्लू जितना डरावना होता है उतना ही बुद्धिमान क्या आप भी उल्लू को बेवकूप समझते हैं यदि आपका जवाब है हाँ तो आप एक बड़ी भूल कर रहे हैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि उल्लू एक चंट पच्ची है क्या आपको उल्लू उल्लू को बुद्धि का प्रतीक माना जाता है धर्दी पर उल्लू की दोसों से जादा किसमें मवजूद है यह अंटार्टिका को छोड़ करके पूरी दुनिया में पाए जाते हैं उल्लू की एक मात्र ऐसा पच्ची है जो नीले रंग को देख सकता है उल्लू एक साल में एक हजार चुए खा जाता है उल्लू अपनी गर्दन दोसो सत्तर डिग्री घुमा सकता है यह 135 डिग्री दाए 135 डिग्री वाएं कहने का मतलब उसको अपने सरीर को मोड़ने की अवसकता नहीं अपने पीछे देखने के लिए उल्लू किसी भी वस्तिका 3D इमेज देख सकत इल्फ नाम का उल्लू धर्ती की सबसी छोटी उल्लू है जो मात 31 गराम की है ग्रेट हौर्ण नाम का उल्लू धर्ती का सबसे बड़ा उल्लू है जिसके पंख 5 पीट तक लम्बे है उल्लू अपने ताकत वरवच्चे को खाना पहले खिलाता है और कमर्योर को बाद में और ये अपने खाने को निगलते हैं उल्यू बहुत ही महेंगा होता है भारत में इसकी कीमत साथ हजार रुपए तक है उल्यू का इस्तमाल दवाओं को बनाने में भी किया जाता है उल्यू के सिर की खाल को काला जादू के रूप